पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने HSSC या फिर मैं सीधा कह सकता हूँ कि आयोग को फटकार लगाई है और साथ के साथ ये भी बोला है कि इतनी बड़ी भर्ती में इतनी बड़ी गलती कैसे कर सकता है आयोग। तो दोस्तों पूरी जानकारी देंगे, साथ के साथ सीईटी भर्ती पर भी क्या इसका असर पड़ेगा उसके बारे में भी जानकारी देंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं उदय डागर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel exam news by Uday sir में। तो दोस्तों इस चैनल पर आपको डेली एग्जाम से संबंधित, भर्तियों से संबंधित या फिर एग्जाम की तैयारी कैसे करें उससे संबंधित जानकारी हम आपके लिए लेकर आते रहते हैं। और आपको लगता है यहाँ से अच्छे से जानकारी मिल सकती है, अच्छे से एग्जाम की तैयारी हो सकती है, तो जो नए साथी हैं चैनल को एक बार ज़रूर ज्वाइन करें और आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के पेपर में बड़ी खबर है, जैसे कि सब कुछ आपके सामने है। दोस्तों ये आज के पेपर में जानकारी दी गई है, इसके ऊपर वैसे तो हमने कल भी जानकारी दी है, लेकिन अब कुछ कह रहे हैं कि सीईटी भर्ती पर इसका असर पड़ेगा, तो वो हम आपको बताना चाहते हैं इस वीडियो के माध्यम से। हाईकोर्ट ने किया चार हज़ार आठ सौ अट्ठावन क्लर्क की भर्ती का परिणाम खारिज, आयोग को फटकार फटकार भी लगाई है। साथ के साथ ये भी कहा है कि किसी आवेदक को अदालत आना पड़ा तो आयोग करेगा खर्च का भुगतान। और साथ के साथ यहाँ पर नीचे मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, फिलहाल यानी कि इस पर नीचे देखें, यहाँ पर बिल्कुल मैं आपको मार्क कर रहा हूँ, आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। फिर यहाँ पर लिखा हुआ है फिलहाल है ऐसा नहीं किया गया है, इस पर जुर्माना नहीं लगाया गया, आयोग पर इतनी बड़ी गलती के लिए ऐसा नहीं किया जा रहा, लेकिन काम ऐसा था कि इस पर जुर्माना लगाया जा सकता था। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, अब इस भर्ती से सारे जो यानी कि आंकड़े हैं वो बदल जाएंगे। अब कुछ ऐसे हैं जिनका सिलेक्शन हो गया वो बाहर आएंगे, या फिर कुछ ऐसे हैं जो एक नंबर दो नंबर से इन प्रश्नों की वजह से रह गए थे वो मेरिट में भी आ सकते हैं, वेटिंग में भी आ सकते हैं, या फिर जो वेटिंग वाले वो बाहर हो सकते हैं, या फिर वेटिंग वाले फाइनल में भी आ सकते हैं। और उनको पता भी होगा जो इन नंबर की वजह से सिलेक्शन हुआ है या फिर रह गए हैं, उन सभी कैंडिडेट को अपने बारे में पूरी जानकारी है, किसी को पूछ यानी किसी से पूछने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो बड़ी खबर यही है। अब कुछ कह रहे हैं, मैंने देखा है फेसबुक वगैरह पर कि जो ये सिलेक्शन हुआ है और ये जो कैंडिडेट मेरिट से अब बाहर होंगे उन्हें सीईटी के तहत या फिर जो क्लर्क की पोस्ट वैकेंट होती है उन पर इनको ज्वाइनिंग दी जाए और इनको बाहर नहीं किया जाए। तो ऐसा कुछ हम सुन रहे हैं, लेकिन भाई सरकार कुछ भी कर सकती है। मैं फिर भी कह रहा हूँ, हो सकता है इनको ज्वाइनिंग दे दें, अलग से जो वैकेंट पोस्ट होती है उन पर इनको रख लें, लेकिन 99% यही है कि ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा। लेकिन हम चाहते हैं हो जाए क्योंकि इनकी नौकरी नहीं जाए। बाकी जो नियम होते हैं उसके अकॉर्डिंग ऐसा नहीं होगा। और साथ के साथ अगर आप लास्ट भर्ती देखें, जैसे एक पीटीआई की भर्ती थी, एक आर्ट वाली भर्ती थी, उन्होंने लगभग कितनी साल सेवाएं दी लेकिन उनको फिर भी निकाल दिया गया और उस भर्ती पर भी यानी कि केस था और अंतिम आखिरी में उनको बाहर कर दिया गया। तो ये भी एक ऐसी भर्ती, लेकिन इसमें तो खामियां हैं और स्पष्ट नज़र आ रही हैं, बिल्कुल जो क्वेश्चन सही थे उनको गलत माना गया है।
तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि सीईटी भर्ती पर मेरे अकॉर्डिंग तो कोई असर नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन इनका कोई बीच का रास्ता भी निकलना ज़रूरी है, क्योंकि इन्होंने सेवाएं दी हैं, डेढ़ दो साल से नौकरी कर रहे हैं, तो बहुत बड़ी बात है। और दोस्तों अगर सरकार ऐसे ही चलती रही, आयोग ऐसे ही करता रहा, तो मैं कह सकता हूं कि सरकार बाहर जा सकती है आने वाले इलेक्शन में। सरकार को सोचना चाहिए, युवाओं के बारे में सोचना चाहिए, भर्तियों के लिए कैलेंडर जारी करना चाहिए। लेकिन कुछ ऐसे हैं कि ट्विटर वगैरह पर अभियान चला रहे कि भाई तीस तारीख को फिर से अभियान चलाएंगे, कैलेंडर जारी हो, एग्जाम डेट डिक्लेयर हो और पैटर्न फिक्स हो। तो मैं आपको बता दूं, आपने कितनी बार ऐसे अभियान चलाए हैं, कोई भी कामयाब आज तक नहीं हुआ है। तो इससे मुझे लगता है कोई बेनिफिट नहीं होगा। और मैं फिर से कह रहा हूं, अगर आपको लगता है कि नौकरी आपको लेनी है, सीटी का एग्जाम क्लियर कराना है, तो इकट्ठा होना पड़ेगा, तभी कामयाबी मिलेगी, वरना कुछ नहीं है। सरकार अपनी मर्जी से काम करेगी। बाकी उम्मीद यही है कि नोटिफिकेशन आ सकता है, जो जानकारी हमें मिल रही है। बार बार हम आपसे यही कह रहे हैं। और एग्ज़ाम जो आपका जून में बता रहे हैं, अब भी मैं आपसे यही कहूँगा कि जून में एग्ज़ाम के आपके पूरे पूरे चांस हैं। तो फिलहाल के लिए बस इतना ही, और एक जानकारी थी आपके साथ शेयर कर दी। आगे भी कोई जानकारी मिलेगी वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। और दोस्तों आप सभी ने इस वीडियो को यहाँ तक देखा, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।